आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाला हूं फ्रेंड्स कि आप लोग नेशनल स्कॉलरशिप का फॉर्म को Renewal कैसे करेंगे, क्योंकि Renewal में भी इस बार नया प्रोसेस हुआ है, केवाईसी करने का ऑप्शन आ रहा है। तो कैसे आप लोग को Renewal करना, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन एक स्टूडेंट का मैं लाइव Renewal करके इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। तो चलिए स्टूडेंट वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप लोग को नेशनल स्कॉलरशिप का वेबसाइट को ओपन करना है और यहाँ पर Renewal एप्लीकेशन में क्लिक करना है। देख सकते हैं Renewal स्टूडेंट जो पिछले साल फॉर्म भरे थे, उससे पहले फॉर्म भरे थे, जो अपने एप्लीकेशन को Renewal करना चाहेंगे वो लोग Renewal एप्लीकेशन में क्लिक करेंगे। उसके बाद जो आप लोग को पुराना एप्लीकेशन आईडी को और Password फिल करना है। अगर एप्लीकेशन आईडी भूल गए हैं तो यहाँ से फॉरगेट कर सकते हैं, Password भूल गए तो यहाँ से रिकवर Password कर सकते हैं, और आईडी Password दोनों ही भूल गए हैं तो मोबाइल नंबर पर ओटीपी आके आईडी Password रिकवर होता है। तो मोबाइल नंबर भी अगर आप लोग का खो गया है, वो नंबर चालू नहीं है, तो अपडेट मोबाइल नंबर में जाके यहाँ से आप पहले नया नंबर को अपडेट करेंगे। तो application details, application ID fill करेंगे, एप्लीकेशन का नाम फिल करेंगे जैसे फॉर्म में दिए थे, मदर नेम फिल करेंगे, डेट ऑफ बर्थ सही से फिल करेंगे, पहले डेट है फिर मंथ है फिर वाई, बीच में स्लैश देना है। ओल्ड नंबर को सिर्फ लिखना, पिछले जो स्कॉलरशिप में दिए थे वो नंबर को सिर्फ देना, उसमें ओटीपी नहीं आएगा, सिर्फ नंबर देना है, बैंक अकाउंट देना है, एफसी कोड देना है, कैप्चा कोड देके वेरीफाई करेंगे तो आपका डाटा वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद आप नया नंबर यहाँ पर जो देंगे वो नंबर पे फिर ओटीपी आएगा, जो नंबर आपके पास होगा वो नया नंबर देंगे, फिर उसमें ओटीपी आएगा। उसके बाद जब आप फॉरगेट यहाँ से करेंगे, रिकवर Password, फॉरगेट Password, तो नया नंबर पे अभी ओटीपी आने लगेगा। तो इस स्टूडेंट का अभी अपडेट नंबर नहीं करना, इसका नंबर चालू है। तो एप्लीकेशन नंबर को फिल करते हैं, जो पुराना एप्लीकेशन नंबर है Password है उसी को फिल करना है। फिल करने के बाद लॉगिन में जैसे क्लिक करेंगे तो अभी जब आप लोग Renewal के लिए लॉगिन करेंगे तो आपका फॉर्म Renewal के लिए केवाईसी करने का ऑप्शन आएगा। इस प्रकार केवाईसी करने बोलेगा तो आपको अप्लाई फॉर Renewal वाला ऑप्शन केवाईसी से पहले नहीं आएगा, मतलब पहले केवाईसी करना पड़ेगा, आधार रजिस्टर्ड नंबर पर ओटीपी आएगा उसके बाद ही होगा। तो e KYC update, KYC update इधर लेफ्ट साइड वाला में क्लिक करेंगे तो आपका एप्लीकेशन नंबर नाम दिखेगा और जो भी मोबाइल नंबर आधार कार्ड में रजिस्टर्ड है वो नंबर का लास्ट चार डिजिट दिखेगा। तो उस नंबर पे आधार के थ्रू छः डिजिट का ओटीपी आएगा, ओटीपी को फिल करेंगे, इसको टिक करेंगे और केवाईसी अपडेट करेंगे तो स्टूडेंट का जो जिसका भी है उसका फ़ोटो, आधार कार्ड में जैसा नाम है, फ़ोटो है, वो सारा डिटेल्स आ जाएगा। उसके बाद केवाईसी करेंगे, उसके बाद ही अप्लाई फॉर Renewal वाला ऑप्शन आएगा।
केवाईसी नहीं करेंगे तो अप्लाई फॉर Renewal का ऑप्शन नहीं आएगा। तो सबसे पहले आपका आधार कार्ड में कोई भी नंबर अगर रजिस्टर्ड नहीं है तो आधार कार्ड में नंबर को लिंक कराए और रजिस्टर कराए तो नज़दीकी आधार सेंटर में जाइए, वहाँ पर बोलिए आधार कार्ड में मोबाइल नंबर अपडेट करना, लिंक करना, तो वो कर देंगे। दो से तीन दिन में मोबाइल नंबर आधार कार्ड के साथ जुड़ जाता है। फिर आपका मोबाइल पे ओटीपी आएगा, केवाईसी वाला में जाएंगे, आधार रजिस्टर्ड नंबर पे ओटीपी आएगा, ओटीपी फिल करेंगे और केवाईसी कर लेंगे। और आधार में जो भी नंबर लिंक कराएंगे वो अपना ही नंबर देंगे, इन फ्यूचर आपका काम आएगा कभी भी आधार केवाईसी करने के टाइम। तो आप सबसे पहले आधार सेंटर जाकर आधार कार्ड में मोबाइल नंबर अपडेट कराइए, तभी Renewal कर पाएंगे। और उसी नंबर पे ओटीपी जाएगा, फिर ओटीपी डाल के आप केवाईसी वेरीफाई करेंगे, उसके बाद आपका Renewal वाला ऑप्शन आएगा। तो ये स्टूडेंट का अप्लाई फॉर Renewal आ गया, केवाईसी कंप्लीट कर लिए। अभी अप्लाई फॉर Renewal में क्लिक करते हैं तो स्टूडेंट का जो है फॉर्म Renewal कैसे किया जाता है, क्या क्या डिटेल्स पूछता है वो पहले देख लीजिए। तो पहले स्टूडेंट का इंस्टीट्यूट का नाम आएगा। तो ये स्टूडेंट पहले इस स्कूल में पढ़ते थे, अभी इलेवेंथ क्लास में चला गया तो दूसरा इंस्टीट्यूट हो गया। तो इंस्टीट्यूट को पहले अपडेट करना है, उसके बाद आगे का फॉर्म भरना है। तो पहले अपडेट इंस्टीट्यूट में जाएंगे, क्योंकि ये स्टूडेंट जो है पहले दूसरा स्कूल में था, अभी दूसरा कॉलेज में एडमिशन हो गया इसका, ठीक है। तो इसका इंस्टीट्यूट चेंज करना है, तो यहाँ पर सेलेक्ट योर इंस्टीट्यूट में जाएंगे। इंस्टीट्यूट का पहले स्टेट लेंगे, जो भी स्कूल कॉलेज में अभी पढ़ाई कर रहा है, Renewal कर रहे हैं, तो नया दूसरा कॉलेज स्कूल बदल गया है तो कॉलेज स्कूल का स्टेट को लेंगे, उसके बाद इंस्टीट्यूट का डिस्ट्रिक्ट को लेंगे। जो भी आपका रहेगा आप अपना स्टेट और डिस्ट्रिक्ट लेंगे। हम ये स्टूडेंट का ले रहे हैं जिसका फॉर्म Renewal कर रहे हैं। गेट इंस्टीट्यूट में क्लिक करेंगे और यहाँ पर थोड़ा सा सर्च भी आप कर सकते हैं। तो इसका हम इंस्टीट्यूट को सर्च करते हैं, तो ये इंस्टीट्यूट स्टूडेंट का है, ठीक है। इसको यहाँ पर हम सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आपको अपडेट वाला में क्लिक करना है। तो इसका देखिए अपडेट सक्सेसफुल हो गया। अभी अपडेट इंस्टीट्यूट कॉलेज जो है अपडेट सक्सेसफुल हो गया। फिर अप्लाई फॉर Renewal में फिर से क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोग अप्लाई फॉर Renewal में क्लिक करेंगे तो यहाँ ओल्ड का ओल्ड कॉलेज का नाम ही दिख रहा है, मतलब ओल्ड स्कूल का नाम ही दिख रहा है। तो इसको एक बार लॉग आउट करता है आईडी को, दोबारा लॉगिन करेंगे, देखेंगे नया जो कॉलेज हम सेलेक्ट किए वो आया है, तभी हम आगे फॉर्म भरेंगे, ठीक है। दोबारा हम यहाँ पर लॉगिन करते हैं। लॉगिन करने के बाद फिर से हम अप्लाई फॉर Renewal में जाएंगे। तो अभी देखिए जो स्कूल में स्टूडेंट पहले था, फिर अपडेट इंस्टीट्यूट में हम नया कॉलेज का नाम सेलेक्ट किए, अपडेट किए, तो अप्लाई फॉर Renewal में अभी नया जो कॉलेज लिए उसका नाम यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। अभी उसका नाम आ रहा है तो अभी हमको सारा डिटेल्स फिल करना है। उसके बाद एनुअल इनकम चाहिए, मेल आईडी है तो दीजिए, नहीं तो छोड़ दीजिए। डे स्कॉलर, हॉस्टलर, तो हॉस्टल में रहता तो हॉस्टलर लेंगे, घर से अप डाउन करता तो डे स्कॉलर ही लेंगे।
प्रेजेंट क्लास ईयर मतलब अभी कौन सा ईयर में है, तो स्टूडेंट अभी इलेवेंथ में गया तो वन है। प्रेजेंट क्लास स्टार्ट डेट, जो जिस दिन एडमिशन कराएं उसका डेट। प्रीवियस क्लास परसेंटेज मतलब अभी जो क्लास में अभी इलेवेंथ में है तो टेंथ का परसेंटेज, अभी ट्वेल्व में है तो इलेवेंथ का परसेंटेज, अभी ग्रेजुएशन कर रहा है फर्स्ट ईयर में है तो ट्वेल्व का परसेंटेज, ग्रेजुएशन सेकेंड ईयर में है तो ग्रेजुएशन का ही फर्स्ट ईयर का परसेंटेज, जस्ट प्रीवियस का परसेंटेज देना है। एडमिशन नंबर, इंटोलमेंट नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर दीजिए, या फिर नहीं कुछ है तो आप रोल नंबर लिख दीजिए कॉलेज का। एडमिशन ईयर, जो कॉलेज अभी आप जहाँ पढ़ाई कर रहे हो उसका एडमिशन का ईयर दीजिए। क्लास रोल नंबर फिल कीजिए, सेक्शन है तो दीजिए, नहीं तो ज़रूरी नहीं है। उसके बाद इसको सेव एज ड्राफ्ट एक बार करेंगे। सब कुछ फिल करने के बाद एक बार सेव एज ड्राफ्ट करके हम application save as draft mode कर दिए। अभी नया बोनाफाइड को यहाँ से डाउनलोड करेंगे तो जो नया कॉलेज हम लिए, जो सेलेक्ट किए, वो कॉलेज का नाम यहाँ पर आएगा। बोनाफाइड को प्रिंट कर लेंगे। प्रिंट करने के बाद आप इसमें फ़ोटो चिपकाएंगे, क्लास रोल नंबर सेक्शन लिखेंगे। अपने जो भी कॉलेज में आप अभी पढ़ाई कर रहे हो वहाँ जाएंगे, वहाँ से सिग्नेचर करा लेंगे, कॉन्टैक्ट डिटेल्स यहाँ देगा, सिग्नेचर करा लेंगे, सील मतलब कॉलेज का मोहर लगा लेंगे। नेक्स्ट डे या फिर सेम डे ही आएंगे और आने के बाद आप इसको बोनाफाइड को फ़ोटो खींच लीजिएगा या फिर स्कैन कर लीजिएगा और दोबारा आप यहाँ से लॉगिन करेंगे। दोबारा लॉगिन करने के बाद आपका इस तरह अप्लाई फॉर Renewal वाला आएगा। सारा डिटेल्स आपका फिलअप रहेगा क्योंकि आप सेव एज ड्राफ्ट कर लिए थे। चेक कर लीजिएगा कि सब कुछ सही है। फिर यहाँ पर बोनाफाइड अपलोड बोनाफाइड में जाएंगे, बोनाफाइड को इस प्रकार सेलेक्ट करेंगे, सौ के से कम होना चाहिए बोनाफाइड। ये सब डिटेल्स नहीं भी फिल करेंगे तो चलेगा, सिर्फ बोनाफाइड को सेलेक्ट कीजिएगा, अपलोड नाम में क्लिक कीजिएगा, आपका बोनाफाइड अपलोड हो जाएगा। फिर यहाँ पर व्यू वाला ऑप्शन आएगा, व्यू से करके देख लीजिएगा। फिर सारा डिटेल्स को चेक कर लीजिएगा, सही रहेगा। फिर फाइनल सबमिट में आप क्लिक कर देंगे। जैसे फाइनल सबमिट में क्लिक करेंगे तो आपका फॉर्म फाइनल सबमिट हो जाएगा। फिर एप्लीकेशन प्रिंट निकलेगा, उसको ले जाके सारा डॉक्यूमेंट के साथ अपना स्कूल कॉलेज जहाँ पढ़ते हैं अभी, जहाँ आप अप्लाई कर रहे हैं जिस स्कूल कॉलेज में, वहाँ जाकर सारा डॉक्यूमेंट को जमा कर दीजिएगा ताकि जल्द से जल्द आपका फॉर्म वेरीफाई हो। आप एक कॉपी जमा कर दीजिएगा क्योंकि यहाँ का कॉलेज में मांगता है, नज़दीकी plus two plus two school college में मांगता है डॉक्यूमेंट, तो डॉक्यूमेंट जमा कर दीजिएगा, आपका फॉर्म जल्दी वेरीफाई हो जाएगा। तो इस प्रकार आप लोग किसी भी स्टूडेंट का फॉर्म, nsp का फॉर्म का Renewal कर सकते हैं। तो अगर जानकारी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।